वो कहते हैं ना कि जब आपके अंदर एक जुनून हो कुछ कर गुजरने का, तो आपके पास संसाधन का अभाव हो, तमाम दिक्कतें हो या कुछ भी हो, वो आप सब कर सकते हो जो आप करना चाहते हो। ऐसा ही कुछ कर दिखाया है Rajasthan की बेटी ने। क्या है पूरी खबर बताऊंगा आपको विस्तार से। नमस्कार, मेरा नाम ऋषभ है और आप देख रहे हैं samvad भारत का भारत के लिए। जयपुर की अनामिका का राष्ट्रीय स्तर पर चयन दिल्ली में विज्ञान प्रदर्शनी में इन्होंने अपना जलवा दिखाया है। जयपुर की अनामिका यादव का चयन जो है दिल्ली में आयोजित इंस्पायर अवार्ड प्रदर्शनी और प्रोजेक्ट प्रतियोगिता में हुआ है। अनामिका महात्मा गांधी राजकीय विद्यालय कावेरी पथ मानसरोवर की छात्रा है। Rajasthan में कुल पांच बालक जो है वैज्ञानिक बाल वैज्ञानिक चुने गए हैं, जिनमें अनामिका भी शामिल हैं, उनका भी नाम इसमें शामिल है। अनामिका ने महिलाओं के साथ हो रहे चैन स्नैचिंग और छेड़छाड़ जैसी घटनाओं से निपटने के लिए एक अनोखी स्टिक बनाई है, जिसमें लाइव ट्रैकिंग सिस्टम और अलार्म जैसी सुविधाएं भी उपलब्ध हैं। उनके mentor teacher Lakshman Singh senior और संस्थान प्रधान अनु चौधरी के मार्गदर्शन में ये प्रोजेक्ट तैयार किया गया है। अब इस प्रोजेक्ट और को और बेहतर बनाने के लिए आईआईटी भेजा जाएगा और पेटेंट कराने की प्रक्रिया भी शुरू की जाएगी। इस तरीके की खबर जो है बेहद कम आती है। जैसे कि अनामिका की फ़ोटो आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, बगल में उनको सम्मानित किया जा रहा है। देश भर से कुल 350 बाल वैज्ञानिकों ने इस प्रतियोगिता में भाग लिया, लेकिन इसमें इस साल केवल 31 बाल वैज्ञानिकों का चयन हुआ। इनमें से लगभग 15 छात्र जो जापान की यात्रा पर इनको भेजा जाएगा। अनामिका की इस उपलब्धि पर विद्यालय परिवार ने उनका गर्मजोशी से स्वागत किया और आगे राष्ट्रपति भवन में होने वाले विज्ञान प्रदर्शनी के लिए भी उनको शुभकामनाएं दी। यह अनामिका और Rajasthan के लिए एक बड़ी उपलब्धि है। इस तरीके की खबर जब भी आती है तो जिस राज्य से वो होते हैं उस राज्य का नाम रोशन होता है और यही कारण है कि अनामिका ने पूरे Rajasthan का नाम रोशन किया है। खैर, इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइए और देखते रहिए samvad भारत का भारत के लिए।